Shavasana. शव एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ मृत शरीर यानी Corpse होता है। इस आसन में शरीर की स्थिति मृत शरीर की तरह प्रतीत होती है, इसी कारण इसे शवासन या Corpse pose कहते हैं। ध्यान रहे, जिनके पीठ में दर्द, चोट या किसी अन्य समस्या की वजह से पीठ के बल लेटने में असमर्थता हो तो इस आसन का अभ्यास ना करें। तो सबसे पहले पीठ के बल लेट जाएं, अर्थात कमर के बल लेट जाएं, सुपाइन लेइंग पोजीशन। दोनों पैरों के मध्य एक से दो फीट का अंतर रखें तथा हथेलियों को आसमान की तरफ रखें। हथेलियां आसमान की तरफ रहेंगी। इसके बाद आंखों को कोमलता से बंद करें और तीन से पांच बार लंबी और गहरी श्वास लें। संपूर्ण शरीर की मांसपेशियों, स्नायुओं तथा जोड़ों को ढीला व तनाव रहित करें। पैरों के अंगूठे से लेकर सिर तक के प्रत्येक अंग को धीरे-धीरे स्थिर करें। श्वास लयबद्धता के साथ लेते और छोड़ते रहें। मन में उठने वाले विचारों को तटस्थ या साक्षी भाव से देखते रहें तथा किसी भी शुभ अशुभ विचार को पकड़ने का प्रयास ना करें। इस अवस्था में दस से पंद्रह मिनट तक रुकने के बाद हाथ व पैरों की अंगुलियों को हिलाते हुए दोनों हाथों को रगड़कर आंखों पर रखें। अच्छे से हाथों को घर्षण करें। दोनों हाथों की हथेलियों को आंखों पर रखें और टिमटिमाते हुए आंखें खोल लें और धीरे धीरे बाईं करवट यानी लेफ्ट साइड से जिधर आपका दिल है उस तरफ से आप प्रारंभिक स्थिति में आ जाएंगे। ध्यान रहे, इस अवस्था में सोना नहीं है और श्वासों के प्रति अपनी सजगता बनाए रखनी है। इस आसन के अभ्यास से शरीर और मन की थकान दूर होती है। शरीर और मन में नव चेतना का संचार होता है, मन एकाग्र होता है एवं स्मरण शक्ति में वृद्धि होती है। तनाव, अवसाद, अनिद्रा, बेचैनी, घबराहट आदि मानसिक रोगों में लाभप्रद है। इस आसन का अभ्यास प्रत्येक आसन के बाद और सभी योगाभ्यास की समाप्ति पर शरीर एवं मन को स्थिर करने के लिए करना चाहिए।